तो अभी रिसेंटली तीन हज़ार फेक प्रोडक्ट्स पकड़े गए हैं जो Xiaomi के नाम से बिक रहे थे Chennai और Bengaluru में। और इस वीडियो में इसलिए हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप छांट सकते हो कौन सा असली प्रोडक्ट है और कौन सा नहीं, अगर आप Xiaomi का खरीद रहे हो। तो जितने प्रोडक्ट सीज हुए थे ना, उनमें पावर बैंक्स भी थे, उनमें कुछ केबल्स थी, उनमें ईयरफोन्स थे, उनमें फ़ोन्स भी थे। There were lot of products, तीन हज़ार प्रोडक्ट्स जो तैंतीस लाख रुपए के थे। तो आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो अगर आप कोई Xiaomi का प्रोडक्ट खरीदने जा रहे हो? सबसे पहले देखो क्या होता है कि कोई भी अगर आप प्रोडक्ट खरीद रहे हो उसका बॉक्स देख के ही आपको समझ जाना चाहिए कि जो बॉक्स है उसमें सिक्योरिटी कोड एक होता है which is unique to every product. तो हर प्रोडक्ट का आप सिक्योरिटी कोड देखो और उसी समय जाके जो Xiaomi की वेबसाइट है उस पर जाके उसको कंफर्म करो कि ये प्रोडक्ट क्या Xiaomi की वेबसाइट पे लिस्टेड है भी कि नहीं। अगर नहीं है obviously you are buying something which is which is being rebranded as Xiaomi. अच्छा, अगर कोई प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो मार्केट से तो आप देखोगे जितने फेक प्रोडक्ट्स होते हैं ना, उनकी जो पैकेजिंग होगी वो बड़ी चीप सी होती है, वो मटेरियल ठीक नहीं होगा उसका। आप ऑब्वियसली आप जैसे इमेजेस भी देख सकते हो, जो ये प्रोडक्ट सारे सीज हुए हैं, ये कोई भी प्रॉपरली पैक्ड प्रोडक्ट तो ढंग से लग नहीं रहा है, बॉक्सेस वगैरह हर चीज़ बहुत ही रफ सा है। सो, जो प्रॉपर पैकेजिंग है उसकी वो आपको देखनी बहुत ज़रूरी है जब आप खरीद रहे हो ऑब्वियसली। और इसमें अगर आप MI होम या MI स्टोर को कभी विजिट करके देखो तो जो ओरिजिनल प्रोडक्ट होगा जो MI का है, तो you know you know what that actually looks like. अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट, जो प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो उसमें ओरिजिनल MI India का लोगो जो है वो आप ज़रूर चेक कर लो, बिकॉज कई सारे प्रोडक्ट्स में ना जो लोगो लगा हुआ है वो ही गलत होता है। And if you don't know then you might just miss it. So M I India का जो लोगो है वो अगेन आपको वेबसाइट पे इनकी पता लग जाएगा कि वो एक्चुअली में दिखने में है क्या, और वही लोगो आपको बॉक्स में मिलना चाहिए। It should be same to same. अगर वो थोड़ा सा भी डिजाइन में फर्क है that means you are buying something which is not an original. अच्छा, MI के जितने भी फिटनेस प्रोडक्ट्स हैं ना, जो भी जितने भी बैंड्स हैं, उनकी सबकी MI फिट ऐप के साथ कंपैटिबिलिटी होगी। तो मान लो अगर आप कोई बैंड खरीद के ले आए हो मार्केट से जो आपको लग रहा है Xiaomi का है, बट अगर उस पर ये ऐप ही कंपैटिबल नहीं है, hundred percent you bought something which is wrong. तो ये एक और तरीका है जिससे आप चेक कर सकते हो जो आप खरीद रहे हो वो सही भी है कि नहीं। अच्छा, कई बार होगा कि अगर आप कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हो और वो अगर फेक है तो उसमें जितनी केबल्स होंगी ना वो भी आपको ओरिजिनल नहीं मिलने वाली। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने ओरिजिनल प्रोडक्ट खरीद लिया है और केबल्स फेक निकल रही हैं। जो प्रोडक्ट अगर फेक है तो उसकी केबल्स भी ना बड़ी फ्लिम्जी सी होंगी और कमज़ोर सी लगेंगी, चीप मटेरियल की होंगी। केबल इमीडिएटली आप देख के समझ जाओगे कि ये एक्चुअली सही है या नहीं। तो उन चीज़ों पे भी आपको गौर करना है और इससे डेफिनेटली आप आइडेंटिफाई कर पाओगे कि आपने सही चीज़ ली है कि नहीं। अच्छा, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Xiaomi काफ़ी समय पहले ना लिथियम पॉलीमर बैटरीज पे शिफ्ट कर गया था for most of its products. तो अ, अगर आपको किसी Xiaomi के प्रोडक्ट में lithium ion battery, basically L I I O N, Li ion basically, अगर ये दिखे that means it can be a fake product. LiPo, L I P O, that is lithium polymer, अगर ये बैटरी दिख रही है that means there are chances of it being you know a real one. तो वो ये चीज़ भी है जो आपको ध्यान रखनी है। ये कुछ पॉइंटर्स हैं जिनसे होपफुली <laughs> होपफुली आप सही प्रोडक्ट ही खरीदोगे अगर आप MI का कोई प्रोडक्ट खरीदने जा रहे हो। बट अदरवाइज जो फेक प्रोडक्ट्स आ चुके हैं मार्केट मार्केट में, वो इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा आइडेंटिकल है, पता ही नहीं चलता है कि आप क्या ले रहे हो। बट ये कुछ चीज़ें हैं जिनसे डेफिनेटली आइडेंटिफाई हो जाएगा। So let's hope you buy the right product and write back to us. अगर कोई और चीज़ आपके मन में हो या आपका कोई ख़राब एक्सपीरियंस रहा हो, then please definitely tell us in the comment section.